हिंदी का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र। इससे पहले हमने विभिन्न विषयों के कर लिए हैं, अगर आप नहीं देखें तो जरूर देखें चैनल पर जाकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है, सृष्टि का विलोम शब्द क्या है? सृष्टि का विलोम शब्द होता है प्रलय, स। अगला है, निम्न में से कौन सा विकल्प विपरीतार्थक युग युग्म में व्यक्त नहीं करता है? ऑप्शन होगा द, धर्म धार्मिक। अगला है, उपयुक्त विलोम शब्द से खाली स्थान भरें। जीवन और खाली स्थान का स्नातक संबंध है, जीवन और मृत्यु का। अ। अगला है, संन्यासी का विलोम शब्द क्या होता है? गृहस्थ। अ। अगला है, शासक शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? शासक शब्द का विलोम शब्द होगा शासित, स। अगला है, उपयुक्त विलोम शब्द से खाली स्थान भरें। सज्जन पुरुष को दुर्जन कष्ट देते हैं, इसका हो जाएगा छठे का ब। अगला है, उपयुक्त विलोम शब्द से खाली स्थान भरें। उसके जैसा दोस्त किसी दुश्मन को भी ना मिले, इसमें भी बी आएगा ब। अगला है, एकाधिकार का विलोम शब्द क्या होगा? सर्वाधिकार, अ। अगला है, प्राचीन काल से ही संदेशों के आदान प्रदान का माध्यम क्या रहा है? पत्र, अ। अगला है, औपचारिक पत्र किसे लिखे जाते हैं? दसवें का उत्तर होगा अ, प्रधानाचार्य को। अगला है, औपचारिक पत्र लिखते समय सबसे पहले क्या लिखा जाता है? पत्र लिखने का पता, लिखने वाले का पता, ब। ग्यारहवें का ब आएगा। अगला है, यदि एक ही नाम के दो व्यक्ति एक ही मोहल्ले में रहते हैं तो सही व्यक्ति तक वो पत्र कैसे पहुंचाएगा? बारहवें का उत्तर होगा स, उपयुक्त दोनों मकान नंबर और गली नंबर से। अगला है, अरविंद का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अरविंद का पर्यायवाची शब्द होगा कमल, द। अगला है, तीर का पर्यायवाची क्या होगा? तीर का पर्यायवाची होगा तार, नहीं होगा। बाण, शर और नारच सभी पर्यायवाची होते हैं, तार नहीं होता है। अ, उत्तर होगा अ।
पंद्रहवा है, कंचन का पर्यायवाची क्या होगा? कंचन का पर्यायवाची होगा कनक, ब। अगला है, आंख का पर्यायवाची नहीं है। नहीं है पूछा है, आंख का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है? उत्तर होगा वृष्टि, स। अगला है, घमंड का पर्यायवाची नहीं है। नहीं पे, नहीं है पे बड़ा ध्यान देना है क्योंकि ये बहुत गड़बड़ कर देता है, नहीं है। उत्तर होगा विनम्रता, ब। अगला है, असुर का पर्यायवाची नहीं है। असुर का पर्यायवाची नहीं है, दक्ष। उन्नीसवा है, अनुपम का पर्यायवाची है। अनुपम का पर्यायवाची कौन सा है? अद्वितीय, द. अगला है, सेना का पर्यायवाची कौन सा है? अनिक, ब। तो ये था हमारा आज का मूल्यांकन कक्षा नौ का विषय हिंदी का। इसी प्रकार अन्य मूल्यांकन भी करते रहिए और देखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।